हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है ravi kumar और आप देख रहे हैं the Ravi technical YouTube channel. दोस्तों, आज की इस video में आज हम एम पी फोर जो set top box होता है उसमें क्या होता है दोस्तों, कई लोगों को स्कैन करने नहीं आता है चैनल को। अगर चैनल डिलीट हो जाए तो उसको स्कैन करना समझ में नहीं आता है कि किस फंक्शन से स्कैन होगा चैनल, ठीक है। M P two set top box में क्या होता है कि आसानी से auto scan हो जाता है, लेकिन M P four set top box में कई सारे फंक्शन होते हैं, उसमें पता नहीं चल पाता है कि कहाँ से स्कैन करना है हमें। तो इस video में हम M P four set top box को स्कैन करेंगे। ये video को पूरा देखिए, तब आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे स्कैन करते हैं। और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि इस पे मैं इसी तरह का टेक्निकली, टेक्निकल video लेकर आता रहता हूँ। तो आप video को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं और चलते हैं अपने टीवी के स्क्रीन पर, वहाँ मैं आपको दिखाता हूँ कैसे स्कैन करते हैं। M P four set top box कोई भी सा भी हो सकता है, किसी भी कंपनी का हो सकता है, सॉलिड का या नॉर्मल जो मार्केट में मिलता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए इस समय कोई भी चैनल नहीं है इस पे दिखाई दिया हुआ है, सब डिलीट हुआ पड़ा है। तो हम अपने रिमोट से मेन्यू का बटन प्रेस करेंगे तो इस तरह से फंक्शन खुलेगा और हमें सैटेलाइट लिस्ट पे जाकर ओके का बटन प्रेस कर देना है। तो कोई सा भी एक सैटेलाइट ले लेते हैं, जैसे कि ऊपर एन एन एस, जैसे dd free dish का सिग्नल नीचे दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, स्ट्रेंथ और क्वालिटी। उसके बाद आप देखेंगे कुछ नीचे लाइनें बने हुए हैं, तो हमें सर्च जहाँ लिखा हुआ है ब्लू कलर पे, तो अपने रिमोट में हम देखेंगे ब्लू कलर का बटन प्रेस करेंगे और ऊपर जो दिखाई दे रहा है प्रीसेट उसको ब्लाइंड कर देंगे और नीचे जो एफ टी ए ओनली है तो यस कर देंगे, क्योंकि हमें free to air channel चाहिए, ठीक है। और सर्च पे जाके ओके का बटन दबा देते हैं तो ये स्कैन होना शुरू हो जाता है दोस्तों। dd free dish setup box होता है दोस्तों, जैसे कि M P two setup box होता है, उसमें मेन्यू में जाके auto scan कर देते हैं तो हो जाता है। इसमें हमें सिलेक्ट करना पड़ता है ब्लाइंड या ऑटो भी आप प्रीसेट भी कर सकते हैं, इसमें ब्लाइंड का ऑप्शन होता है तो आप वो प्रेस करके स्कैन कर सकते हैं। और एफ टी ए होता है, एफ टी ए ओनली कर देंगे तो जो free to air channel होते हैं, एफ टी ए का मतलब होता है free to air, F T F कर देंगे तो free to air channel सारे आ जाएंगे। और इसको ऑफ रखेंगे तो free to air वाले भी और पैड चैनल जो होते हैं स्क्रैम्बल चैनल वो भी आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हमें एफ टी ए चैनल को यस करके रखिए, ठीक है। तो इसमें सिर्फ free वाले चैनल आएंगे। तो देखिए कुछ चैनल आ चुका है, डीडी बिहार और दूसरा है सन न्यूज। अब देखिए धीरे धीरे सारे चैनल आ जाएगा।
तो इसको आप स्कैन कर सकते हैं। दिक्कत होती है दोस्तों, कई बार M P four setup box हम खरीद लेते हैं और स्कैन करने के लिए नहीं आता है हमें। तो आप इसमें देख सकते हैं स्कैन कैसे करते हैं। इसमें बहुत सारे फीचर होता है दोस्तों M P four setup box में। मैं आपको किसी और video में बताऊंगा M P four set top box का पूरा फीचर कि कौन सा फीचर कहाँ है, कैसे और किस काम आता है। तो ये देखिए इस चैनल आ, आ रहे हैं बंदे गुजरात, ठीक है। dd free dish में क्या होता है दोस्तों, कुछ चैनल तिरानवे डिग्री पे, तिरानवे पॉइंट फाइव डिग्री पे आता है, कुछ पंचानवे डिग्री पे आता है। मतलब dish TV और dd free dish दोनों मिलकर चलता है, ठीक है। तो आप देखेंगे अब dd free dish के चैनल आ रहे हैं, ऊपर टीपी लिस्ट भी दिखाई दे रहा है, ठीक है, पोलैरिटी भी है। ये देखिए एक सौ सतहत्तर चैनल आ गया। उसके बाद हम ओके का बटन प्रेस कर देंगे रिमोट से और चैनल हमारा सेव हो जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ video पसंद आई है। पसंद आई है तो video को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं किसी नए video के साथ, जब तक के लिए।